कुरोना जांच में घफलत और गर्बड़ी के मामले लगतार सामदे आते रहे हैं राजिस्थान के नागौर से आरेलपी के सांसद हनुआन बेरिवाल ने भी कुरोना की जांच रिपोर्ट को लेकर सवाल खड़े किये हैं गरसल आज से शुरू हुए लोगसभा के सत्र के लिए सभी सांसदों की लोगसभा परिसर में कुरोना टेस्ट हुआ जिसमें हनुमान बेरिवाल के रिपोर्ट पॉजिटिव आई इसके बाद जैपूर में बेनिवाल ने दोबारा समस हास्पिटल में अपनी कोरोना जांच करवाई और इस बार उनके रिपोर्ट नेगेटिव आई इसकी जानकारी उन्होंने खुद ट्वीट करके दी बेनिवाल ने लिखा कि 11 सितमबर 2020 को लोगसभा परिसर में मैंने कोविट जांच करवाई इसके सम्मन्द में 13 सितमबर को मुझे फोन पर लोगसभा सच्चिवाली में बताया गया कि मैं कोरोना पॉजिटिव पाया गया हूँ बेनिवाल ने ट्वीट में लिखा कि इस दोरान मैं जैपूर में ही था नहाजा वरिष्ट चिकेट सगों से सलाह करके जैपूर SMS में कोरोना की जांच के लिए दोबारा सेंपल दिया जिसकी रिपोर्ट मुझे अभी प्राप्त हुई जो नेगेटिव आई है दोनों रिपोर्ट आपके साथ साजा करता हूँ आखिर किस रिपोर्ट को सही माना जाए दरसल संसत चलने से पहले सभी सांसदों का COVID-19 टेस्ट हुआ था उनमें से अब तक 17 सांसदों के रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है